दोस्तों EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो AIIMS की जो आपको लास्ट स्ट्रेटजी है वो क्या बनानी है, किस तरीके से आपका जो अभी लास्ट टाइम बच रहा है उसमें आपको अच्छे से प्रिपरेशन करनी है जिससे कि आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो सके। तो आपने जैसे कि थंबनेल में पढ़ा हुआ कि अब AIIMS दूर नहीं है और आपको जो अंतिम प्रहार है वो किस तरीके से करना है वो आपको मॉक टेस्ट सीरीज़ के तौर पे करना है। तो आपको मॉक टेस्ट क्यों ज्वाइन करनी चाहिए, आपको उससे क्या बेनिफिट मिलने वाले हैं, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। दोस्तों वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। और दोस्तों आपको AIIMS नर्सिंग और पैरामेडिकल की एक पर्टिकुलर मॉक टेस्ट सीरीज़ आपको कहाँ से मिल सकती है, तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और दोस्तों कोई भी इशू है, कोई भी डाउट है तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या मुझे इंस्टाग्राम टेलीग्राम पे फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। इंस्टाग्राम और टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो दोस्तों अगर आप मॉक टेस्ट देते हैं, जो टेस्ट सीरीज़ देते हैं, तो उसमें आपको क्या-क्या बेनिफिट मिलता है, मैक्सिमम बेनिफिट क्या रहेगा, आपको किस तरीके से अपनी परफॉर्मेंस को आप इंक्रीज़ कर सकते हैं, तो उसके बारे में चर्चा करेंगे। और फाइनली हम ये भी बात करेंगे कि आपको AIIMS Bsc Nursing/Paramedical के लिए आपको पर्टिकुलर अगर आप इंटरनेट पे कहीं भी देखते हो तो आपको AIIMS Bsc Nursing और पैरामेडिकल एंट्रेंस एग्जाम की जो मॉक टेस्ट सीरीज़ है वो आपको कहीं भी नहीं मिलेंगे। तो उसका भी सॉल्यूशन दोस्तों आपको इसी वीडियो में जानने को मिलेगा, तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। दोस्तों आपने सिलेबस अपना कंप्लीट कर लिया होगा, तो अगर आप मॉक टेस्ट देते हैं तो उससे आपको क्या-क्या मिलता है, उससे आपको क्या प्राप्त कर सकते हो। तो उसमें आपको होता है कि जो सबसे एक तो आपका जो AIIMS का बीएससी नर्सिंग और पैरामेडिकल का जो एग्जाम पैटर्न आता है कि किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आपसे, तो वो आपको जानने को मिलता है। क्योंकि जब तक आपको एग्जाम पैटर्न का पता नहीं रहेगा तब तक आप उस चीज़ को समझ नहीं सकते, आप क्वेश्चन को सोल्व भी नहीं कर पाएंगे और आपको कौन से टॉपिक रीड करने हैं तो वो भी आप समझ नहीं पाएंगे। तो आपको AIIMS का पैटर्न पता चलता है बीएससी नर्सिंग और पैरामेडिकल एंट्रेंस एग्जाम के लिए, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों का यही ड्रीम होता है कि उनका AIIMS में कैसे भी एडमिशन हो जाए। तो कैसे भी का तो मतलब यही है कि आपको अच्छे से मेहनत करनी होगी, आपने सिलेबस कंप्लीट करना होगा इलेवंथ और ट्वेल्थ एनसीईआरटी बेस्ड का। तो जो AIIMS Bsc Nursing और पैरामेडिकल के लिए जो सिलेबस है वो आपका इलेवंथ और ट्वेल्थ कंप्लीट एनसीईआरटी बेस्ड है। कुछ बच्चों का ये भी डाउट रहता है कि इस तरह में इंटरनेट पे जो सिलेबस है वो बिल्कुल कुछ लिमिट मात्रा में ही दिया गया है, जैसे कुछ एक टॉपिक बताया गया है। तो दोस्तों ऐसा कुछ भी ऑफिशियली अपडेट में नहीं दिया गया, कोई भी नोटिफिकेशन ऐसे जारी नहीं किया गया है। केवल जो AIIMS के नोटिफिकेशन है वो आपका इलेवंथ और ट्वेल्थ का कंप्लीट एनसीईआरटी बेस्ड सिलेबस है वो उसमें मेंशन किया गया है। तो इसका मतलब ये है कि आपको AIIMS का इलेवंथ और twelfth based NCERT complete read करनी होगी। तो सबसे पहले तो आप AIIMS नर्सिंग और जो पैरामेडिकल का एंट्रेंस एग्जाम का आप एग्जाम पैटर्न है वो आप समझ सकते हैं, जो रियलिटी बेस्ड रहता है। और जो सेकंड है दोस्तों, आपका जो कॉन्फिडेंस है वो इंक्रीज होता है, जैसे कि आपने अच्छे से कंप्लीट सिलेबस कर लिया, आपने चैप्टर कंप्लीट कर लिया फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी की। अब आपको अपने आप को आकलन करना है कि तो उसके लिए आपको मॉक टेस्ट बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों जितने ज़्यादा मॉक टेस्ट आप दोगे उतना ही ज़्यादा आप में इम्प्रूवमेंट आएगा, आप उतने ही ज़्यादा योग्य बन पाओगे, अपने आप को उस चीज़ के लिए उस लेवल तक बना पाओगे कि आप वहाँ से अगर कुछ भी करें, कोई भी एग्ज़ाम देते हो तो उसमें आप हंड्रेड परसेंट उसमें सिलेक्शन आपका हो जाए। तो आपका उसके लिए सबसे ज़्यादा होता है कि कॉन्फिडेंस लेवल आपका हाई होना चाहिए। तो जैसे अगर आप कोई भी मॉक टेस्ट देते हो, अगर उसमें से आपके हंड्रेड में से आपके नाइन्टी या नाइन्टी फाइव आपके मार्क्स बन रहे हैं या एट्टी मार्क्स बन रहे हैं, तो आपका उससे कॉन्फिडेंस लेवल काफ़ी हाई रहेगा। और अगर आपका कॉन्फिडेंस लेवल हाई रहेगा तो अपने आप को आप ये लगेगा कि हाँ अब मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। तो एक फ्री माइंड से आप स्टडी करते हो तो जो कुछ भी रीड करते हो वो आपके दिमाग में वैसा का वैसा फिट भी हो जाता है। तो ये कॉन्फिडेंस लेवल आपका हाई होता है। और आपका एक होता है कि आप जैसे पेपर देने जाते हो, आप AIIMS का बीएससी नर्सिंग और एंट्रेंस एग्ज़ाम का, तो पेपर देने से पहले काफ़ी सारे बच्चों की एक एंजाइटी हो जाती है, अजीब ही स्ट्रेस ले लेते हैं कि पता नहीं क्या होगा पेपर में। तो वो उसको दूर करने के लिए आपको उसकी जो मॉक टेस्ट सीरीज़ है वो आपको देनी बहुत ही आवश्यक होती है, क्योंकि आपको उसी टाइम पीरियड में ये चीज़ें समझनी होती है कि हाँ बिल्कुल इसी पैटर्न पे यही पेपर आपके पास में आएगा। तो आपको ये बिल्कुल भी फील नहीं होगा कि आप जो मॉक टेस्ट सीरीज़ दे रहे हो या आपका जो रियल पेपर है वो दे रहे हो, आपको बिल्कुल दोनों चीज़ें सेम ही लगेगी। तो आपका जो एंजाइटी है, जो स्ट्रेस है वो आपका नहीं होगा उससे। और जो आपकी फोर्थ है वो आपका है कि अगर आप टेस्ट देते हो तो आपका सेल्फ एवोल्यूशन होता है, आप अपने आप का आकलन कर सकते हो और प्रैक्टिस भी साथ ही साथ आपकी होती है, क्योंकि प्रैक्टिस अगर आप जितनी ज़्यादा करोगे तो उतना ही आप में इम्प्रूवमेंट आएगा। और जो लास्ट है दोस्तों, उससे आपका इंस्टेंट रिजल्ट भी आता है। अगर आप मॉक टेस्ट देते हो तो उससे आपका रिजल्ट आता है और आप ये जान पाते हो कि आप इतने में से कितने क्वेश्चन आप करेक्ट कर पा रहे हो और आपके कितने हैं वो इनकरेक्ट हो पा रहे हैं, तो आप उसमें इम्प्रूवमेंट भी कर सकते हो। तो ये चीज़ें हैं आप मॉक टेस्ट से प्राप्त कर सकते हो। और दोस्तों इसमें मैक्सिमम बेनिफिट आपको क्या मिलता है, तो अगर आप करेक्ट क्वेश्चन करते हो दोस्तों तो आपको उससे आपकी स्ट्रेंथ का पता चलता है कि हाँ ये वाला टॉपिक है और इस तरीके से अगर इस टॉपिक में से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं इस चैप्टर्स में, में तो ये मेरा बिल्कुल स्ट्रॉन्ग है, मेरे को इसमें दोबारा स्टडी करने की भी ज़रूरत नहीं रहेगी। तो आप उसमें अपना टाइम बचा सकते हो। और आप अगर इनकरेक्ट करते हो तो आपने जो अपने शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं या आपने जो भी थ्योरी है उसको आप अच्छे से दोबारा से रीड कर सकते हो। तो आपको दोबारा से रिवीजन करने के लिए भी आपको वो चैप्टर रीड नहीं करने जो आपको अच्छे से आते हैं, और उसका आप कैसे पता कर पाओगे, अगर आप मॉक टेस्ट दोगे तो उसी में ही आप अपने आप का आकलन कर पाओगे। तो अगर करेक्ट करते हो तो आप आपकी स्ट्रेंथ क्या है वो आप जान सकते हो, इनकरेक्ट करते हो तो आप जो शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं आप उनके माध्यम से अपना रिवीजन कर सकते हो, जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। और जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है दोस्तों मॉक टेस्ट का, वो होता है आपका टाइम मैनेजमेंट का।
क्योंकि टाइम मैनेजमेंट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है दोस्तों। अगर आप मॉक टेस्ट देते हो तो उस टाइम ड्यूरेशन में आप कितने क्वेश्चन है अटैम्प्ट कर पा रहे हो, ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है। क्योंकि जैसे आप AIIMS Bsc Nursing और पैरामेडिकल का अगर एंट्रेंस एग्जाम की देते हो तो आपको वहाँ पे आप मात्र टू आवर्स का टाइम दिया जाता है और हंड्रेड क्वेश्चन होते हैं, जिसमें आपके फिजिक्स के, न्यूमेरिकल, केमिस्ट्री के और बायोलॉजी के, उसमें जीके का पार्ट भी रहता है। तो न्यूमेरिकल्स में उसमें आप मतलब ज़्यादा टाइम दे देते हो तो आप टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पाते हो। अगर आप ये मान के चलो कि अच्छे से आप टाइम मैनेजमेंट कर लेते हो मॉक टेस्ट के ज़रिए, तो जैसे आपको फर्स्ट मॉक टेस्ट में है आपने दस क्वेश्चन स्किप किए या आपके पंद्रह क्वेश्चन रह गए या बीस क्वेश्चन रह गए, तो आप उसको इंक्रीज़ कर सकते हो अपने टाइम को कि हाँ मेरे फर्स्ट वाले जो मॉक टेस्ट है उसमें मेरे से बीस क्वेश्चन है वो अटैम्प्ट नहीं कर पाए, तो नेक्स्ट आप पाँच और ज़्यादा अटैम्प्ट करोगे। तो जैसे जैसे आप ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट दोगे तो उसमें आपका टाइम मैनेजमेंट वो अच्छा से अच्छा होता रहेगा और आप जो टाइम ड्यूरेशन है वन ट्वेंटी मिनट्स की, तो आप उसमें आसानी से हंड्रेड क्वेश्चन है उसको आप अटैम्प्ट कर लोगे और आपके पास में लास्ट में फाइव से टेन मिनट्स का आपके पास टाइम भी रह जाएगा, जिससे कि आप एक बार फिर से आपने जो क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं उनको आप चेक कर सकते हो। तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है मॉक टेस्ट में कि आप टाइम मैनेजमेंट को अच्छे से समझ सकते हो, तो ये आपके लिए ज़रूरी भी है। अब दोस्तों आपको ये सबसे इम्पोर्टेंट है कि सर आपने जो मॉक टेस्ट सीरीज़ हैं उनके आपने बेनिफिट्स बताए कि आप क्या कर सकते हो क्या नहीं कर सकते हो, किस तरीके से जो आपका अंतिम प्रहार है मैंने जो थंबनेल में भी दिया तो आप उसको किस तरीके से यूज में ले सकते हो। लेकिन आपको ये मॉक टेस्ट कहाँ मिलेंगे, तो सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वो ये है, क्योंकि अगर आप इंटरनेट पे या कहीं भी कोचिंग इंस्टीट्यूट में अगर आप सर्च करते हो तो आपको कहीं भी नहीं मिलेंगे ये मॉक टेस्ट सीरीज़, क्योंकि आपको AIIMS Bsc Nursing या पैरामेडिकल की कोई पर्टिकुलर प्रिपरेशन नहीं करवाते हैं, ना ही कोई इसकी बुक है वो आपको कहीं मार्केट में या ऑनलाइन कहीं भी मिलेगी। तो दोस्तों मैंने आपने काफ़ी सारी रिक्वेस्ट की थी, आप ही जो बच्चों के द्वारा मेरे पास मैसेज आए थे, तो मैंने आपकी रिक्वेस्ट पे ही मैंने मॉक टेस्ट आपके लिए तैयार की है। जो टेन मॉक टेस्ट सीरीज़ है वो मैंने आपके लिए टेन सेट है, टेन पेपर्स वो तैयार किए हैं, जिसमें आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी और जीके के वो आपके हंड्रेड क्वेश्चन है जो आपके बीएससी नर्सिंग और पैरामेडिकल लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे दोस्तों। तो ये टेन मॉक टेस्ट सीरीज है दोस्तों, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखा है। तो ये आप किस तरीके से ले सकते हैं दोस्तों, तो इसमें अगर आप पाँच मॉक टेस्ट पेपर अगर आप लेते हैं, मैंने पाँच मॉक टेस्ट पेपर और दस मॉक टेस्ट पेपर ऐसे दो लिंक हैं, दो सेट मैंने बना रखे हैं। अगर आप ये सेट लेते हो तो आपको टू डबल नाइन आप पे करके आप ले सकते हो उसमें, और अगर आप टेन मॉक टेस्ट का लेते हो तो आपको फोर डबल नाइन का उसमें आपको पे करना होगा दोस्तों। तो आप ये पे करके और आपको जैसे ही आप पे करेंगे तो आपको एक पीडीएफ मिलेगी, उस पीडीएफ में आपको कंप्लीट लिंक दिए गए हैं, तो उन लिंक को आप कॉपी करके और आप कोई भी ब्राउज़र यूज़ में लेते हो तो वहाँ पे अगर आप पेस्ट करते हो तो आपके पास में मॉक टेस्ट है वो आपका ओपन हो जाएगा और वहाँ पे आपको टाइम ड्यूरेशन सारी सब कुछ डिटेल्स में दी हुई होगी, तो आप वहाँ से कर सकते हो।
और ये आपके मतलब रियल टाइम बेस्ड रहेगा, ऐसे नहीं कि मैंने आपको पीडीएफ उपलब्ध करवा दी आप उसमें से ही करना है, आप मैं अपना टाइम मैनेजमेंट करो। ये सारा का सारा दोस्तों आपको लिंक के माध्यम से रहेगा, आपको कुछ भी नहीं करना, केवल लिंक को ब्राउजर में है वो आपको पेस्ट करना है। और दोस्तों ये बिल्कुल नाम मात्र प्राइस में है। अगर आप किसी भी इंस्टीट्यूट से या आप इसको, एक तो पहली बात तो AIIMS Bsc Nursing और पैरामेडिकल के आपको प्रिपरेशन कहीं भी किसी भी इंस्टीट्यूट से नहीं करवाई जाती है और मॉक टेस्ट तो दूर की बात हो। तो मैंने ये आपके 15 से 20 दिन का मेरे को टाइम लगा है इसमें सर्च करने के बाद में, तो मैंने ये आपके लिए प्रिपेयर किए हैं। तो अगर कोई भी कैंडिडेट है इसको अवेल करना चाहता है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया और बिल्कुल नाममात्र की प्राइस में है। अगर आप बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट या उनसे अगर देखते हो तो उनकी जो मॉक टेस्ट सीरीज़ है वो आपकी थाउजेंड रुपीज़ में या वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में है। तो लेकिन मैंने बिल्कुल नाम मात्र जो टू डबल नाइन में फाइव मॉक टेस्ट सीरीज़ की है वो टेन मॉक टेस्ट है वो आप फोर डबल नाइन में इसको अवेल कर सकते हो। अब आप इसको किस तरीके से अवेल कर सकते हो दोस्तों, तो दोस्तों जैसे ही आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लिंक देखते हैं, आप टेन मॉक टेस्ट वाले पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आप क्लिक करते ही इस तरीके का आपके सामने एक पेज ओपन होता है और इस पेज में आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको लिखा हुआ आएगा। ये जो मॉक टेस्ट है वो दोस्तों आपके AIIMS के लिए भी है और पी जी I M R के लिए, दोनों के लिए बिल्कुल सेम है। पेपर पैटर्न है दोनों का सेम है और जो पेपर लेवल आता है वो बिल्कुल दोनों का सेम आता है। तो अगर आप दोनों की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपके लिए बिल्कुल यूज़फुल है। और अगर कोई अभ्यर्थी है वो आपका केवल P G I M R के कर रहा है तो वो भी इस मॉक टेस्ट को है वो अवेल कर सकता है। वो उनके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगा क्योंकि एग्ज़ाम है वो बिल्कुल काफ़ी नियर आ गया है। तो अगर आप पर डे का एक मॉक टेस्ट भी देते हो तो आपका एग्ज़ाम ड्यूरेशन तक आप इसको कंप्लीट कर सकते हो। लेकिन मैं, मेरा यही मानना है कि आप प्रतिदिन के दो मॉक टेस्ट दीजिए, एक मॉर्निंग में और एक आप इवनिंग में दीजिए दोस्तों, एक मॉर्निंग में और एक इवनिंग में आपको देना है। तो इस तरीके से आप अपने आप का आकलन कर सकते हो, आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी बिल्कुल बढ़ जाएगा और कौन सा आपका जो चैप्टर वो वीक है वो आप इससे अपना आकलन भी कर सकते हो। तो इसमें आपको करना क्या दोस्तों, बाय now पे बिल्कुल क्लिक करना है आपको यहाँ पे। और अगर डिस्क्रिप्शन में आपको देखना तो eleven twelfth N C E R T based complete syllabus based test series है, ये आपकी जो दस टेस्ट पेपर है उनकी है। तो इसमें आप देख सकते हो कि इससे आपका एक तो जो एग्ज़ाम का प्रेशर है वो आपका दूर हो जाएगा, टाइम मैनेजमेंट को आप अच्छे से समझ पाओगे इससे, और आप अपना सेल्फ असेसमेंट है वो भी आप जान पाओगे इससे। तो आपको बाय now पे क्लिक करना है। बाय now पे जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। इसमें आप देख सकते हो यहाँ पे AIIMS P G I M AIIMS या P G I M E R, तो दोनों के लिए यूजफुल है, बी एस सी नर्सिंग और पैरामेडिकल। तो बी एस सी नर्सिंग के लिए भी है ये, पैरामेडिकल के लिए भी है। तो यहाँ पे आपको क्या फील करना है, नेम, ईमेल एड्रेस आपको बिल्कुल सही फील करना है, क्योंकि इसी मेल एड्रेस पे आपके पास में दोस्तों इसका लिंक आएगा, वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे। आपके जो फ़ोन नंबर हैं वो डिटेल्स फिल करने के बाद में आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद में आपको दोस्तों पेमेंट करने के बाद में आपको डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आएगा और उस डाउनलोड फाइल में दोस्तों आपको अगर आप टेन मॉक टेस्ट परचेज कर रहे हैं तो उसमें आपको test paper one, test paper two इस तरीके से आपको जो टेन टेस्ट है उनके लिंक आएंगे। तो उनमें आपको क्या करना है, जो लिंक भी आए उनको आपको कॉपी कर लेना है।
उनको कॉपी करने के बाद में जैसे ही कॉपी करेंगे दोस्तों, जैसे जो भी आपको टेस्ट पेपर लगाना है तो उनको कॉपी करेंगे। आपको जैसे ये यूआरएल बार है तो इसमें आपको आके पेस्ट कर देना है। तो आप जैसे ही पेस्ट करेंगे आपके सामने कंप्लीट मॉक टेस्ट ओपन हो जाएगा और उस मॉक टेस्ट को आप स्टार्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आपके सामने एक पीडीएफ आपके डाउनलोड होके आएगी। तो इस पीडीएफ में आपको करना क्या है, केवल इतना इतना जो H T T P S colon double slash bit dot L Y, तो इसको यहाँ से कॉपी और पेस्ट कर लेना है, यहाँ से कॉपी कर लेना है। तो यहाँ पे ये पूरे टेन टेस्ट पेपर उनके लिंक दिए गए हैं, इनको आप जैसे ही कॉपी करके आपको फिर क्या करना है, जो भी आपका ब्राउजर, जैसे आप गूगल क्रोम यूज़ में लेते हो या मोजिला यूज़ में लेते हो तो उस पर जाना है। तो आप जैसे ही यहाँ अब यू आर एल बार में इसको पेस्ट करेंगे तो इस तरीके से आएगा आपके सामने और यहाँ पे आपके फॉर्म प्रेजेंटर एस इस तरीके से आपसे पूछा जाएगा। तो login to form presenter to access your form, तो आपको साइन इन विथ गूगल कर लेना है। तो आपने जो ईमेल आईडी है और पासवर्ड है वो आपको फिल करके साइन इन विथ गूगल कर लेना है। तो जैसे ही आप साइन इन विथ गूगल करेंगे तो आपके सामने जैसे ही आप साइन इन करेंगे तो इस तरीके से आपका ये ओपन हो जाएगा जो फर्स्ट टेस्ट सीरीज़ है वो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये AIIMS या पीजीआईएमआर दोनों के लिए है। BSc nursing paramedical entrance exam test test one ये है आपका, मैंने टेस्ट वन कॉपी किया था वहाँ से लिंक को। तो इसमें आपको टोटल टाइम है वो आपको 120 दिखा रहा है कि आपको दो घंटे का टाइम मिलेगा। जो रियल टाइम में आपको दो घंटे का मिलेगा, उसमें हंड्रेड क्वेश्चन रहेंगे, इसमें भी आपके हंड्रेड क्वेश्चन है। तो इसमें आपको दोस्तों ध्यान रखने वाली ये चीज़ है कि आपको इसमें जो अटैम्प्ट है वो केवल एक ही मिलेगा। तो आपको सबमिट करने से पहले इसको आपको अच्छे से कंप्लीट करना है, जो आपके हंड्रेड क्वेश्चन है वो सारे के सारे अटैम्प्ट करने हैं और हंड्रेड क्वेश्चन अटैम्प्ट करने के बाद में ही आपको सबमिट करना है, क्योंकि अगर आपने टेन क्वेश्चन या ट्वेंटी क्वेश्चन अटैम्प्ट किए और आपने सबमिट कर दिया तो दोस्तों वो आपका जो अटैम्प्ट है वो काउंट कर लिया जाएगा। फिर बाद में आप जो टेस्ट सीरीज़ है उसको आप नहीं दे पाओगे क्योंकि उसमें आपको एक ही अटैम्प्ट दिया जाएगा। तो इसमें आपको सिंपली करना क्या है, आपको यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कर देना है यहाँ पे। तो आप जैसे ही स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो आपका जो टेस्ट है वो इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे आप देख पाएंगे कि आपका यहाँ पे जो टाइम है वो स्टार्ट हो गया है। यहाँ पे जो आपको टाइम है 120 मिनट्स में से आपके जो टाइम लेफ्ट है, जो रियल बेस्ड है दोस्तों ये पूरा का पूरा, और आपकी यहाँ पे डेट आ जाएगी, सारा सब कुछ डिटेल्स यहाँ पे रहेगी। अब इसमें आपको कौन कौन सी डिटेल्स फिल करनी है, यहाँ पे आप को फिल करनी है आपका नाम, यहाँ पे आपका नाम है, ये बिल्कुल मैंडेटरी है, ये आपको फिल करना है। आपकी जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है वो आपको फिल करने हैं और यहाँ पे आपको ईमेल एड्रेस और इस वाले बॉक्स में आपको सिटी फिल करनी है। तो ये डिटेल्स फिल करनी है। फिर आपको स्क्रॉल डाउन जैसे ही करेंगे तो यहाँ से आपके जो क्वेश्चंस हैं वो स्टार्ट हो जाएंगे दोस्तों। तो यहाँ से आप क्वेश्चंस है वो स्टार्ट हो जाएंगे। इसी तरीके से आपके जो टोटल क्वेश्चंस है वो इसमें हंड्रेड क्वेश्चंस है, वो इसमें आपको जो आपकी रियल बेस्ड है हंड्रेड क्वेश्चन, तो इस तरीके से आपके यहाँ पे देख सकते हैं ये हंड्रेड क्वेश्चन है, ये फर्स्ट में सेकंड में इसी तरीके से टेन मॉक टेस्ट सीरीज उनमें हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चन है। तो आपको लास्ट में क्या करना है, यहाँ पे ये सबमिट वाला बटन है, इस पर क्लिक कर देना है और इस पर सबमिट करने के बाद में ही दोस्तों आपका स्कोर है वो भी आपके पास में आ जाएगा कि आप कितने अटेम्प्ट किए हैं, कितने नंबर आपको मिले हैं। और साथ ही आपको जस्ट नीचे व्यू स्कोर आएगा जिसमें आप अपने चेक कर सकते हैं कि कौन सा क्वेश्चन आपका रॉन्ग हुआ है, कौन सा आपका करेक्ट हुआ है। तो इस तरीके से इस मॉक टेस्ट को आप कंप्लीट कर सकते हो दोस्तों। तो ये टेन मॉक टेस्ट सीरीज है, इसमें आपको ध्यान रखना है, ये कंपलसरी है, ये चीज़ें जो स्टार लगाया हुआ है ये आपके लिए कंपलसरी है, इनको आपको फिल करना ही है। तो ये दोस्तों इस तरीके से आप सबमिट करके ये टेन मॉक टेस्ट सीरीज़ है, इसको आप अवेल कर सकते हैं। और कोई भी डाउट हो, कोई भी इशू हो दोस्तों तो आप मुझे पूछ सकते हैं। और दोस्तों एक और चीज़ है इसमें आपके लिए, जैसे ये अभी first ten mock test series मैंने स्टार्ट की है, तो उसके बाद में दोस्तों आपका AIIMS का एग्ज़ाम भी आने वाला है। ये जो मॉक टेस्ट सीरीज़ है ये आपके P G I M R और AIIMS दोनों के लिए काफ़ी यूज़फुल है। तो दोस्तों AIIMS के लिए मैं जो टेन मॉक टेस्ट सीरीज़ है दोस्तों वो और आने वाली है। ये टेन हो गई अभी के लिए और टेन और आने वाली है। तो इस तरीके से आपके लिए ट्वेंटी जो मॉक टेस्ट सीरीज़ है वो आपके लिए काफ़ी रहेगी। अगर आप इन ट्वेंटी मॉक टेस्ट सीरीज़ को कंप्लीट कर लेते हैं दोस्तों तो मैं ऐसा मानता हूँ कि आप इन ट्वेंटी को अगर अच्छे से कर लेते हैं तो आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन है वो आप AIIMS नर्सिंग चाहे दिल्ली के लिए अगर आप कर रहे हो कोशिश तो उसमें भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों आपके जो ट्वेंटी मॉक टेस्ट सीरीज़ हो जाएगी आपकी तो उसमें आपके टू थाउजेंड टोटल क्वेश्चन आ जाएंगे। और आप खुद ही सोचिए दोस्तों इन टू थाउजेंड जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं तो इनमें से आपको केवल हंड्रेड क्वेश्चन ही आपके आने हैं, इनमें से केवल हंड्रेड क्वेश्चन ही आपके आने हैं। तो हंड्रेड तो दोस्तों बिल्कुल स्वाभाविक सा है कि इनमें से आ ही जाएंगे। तो ये ट्वेंटी सीरीज़ है। और दोस्तों आप जो ये अभी फर्स्ट जो टेन मॉक टेस्ट सीरीज़ है ये स्टार्ट की है, अगर इनमें जो टॉप थ्री स्टूडेंट हैं, जो टॉप थ्री स्टूडेंट हैं उनको जो नेक्स्ट जो ten series mock test series आएगी वो टॉप थ्री स्टूडेंट जो अच्छा स्कोर गेन करेंगे उनको वो फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाएगी दोस्तों, उनसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा। और हर एक टेस्ट में कितना स्कोर किया जा रहा है उसका अनाउंसमेंट भी दोस्तों किया जाएगा। मैं टेलीग्राम पे या इंस्टाग्राम पे उनका अनाउंसमेंट भी करूंगा कि किन किन बच्चों का है उन्होंने अच्छा स्कोर किया है। तो इस तरीके से दोस्तों आप इनको अवेल कर सकते हैं। तो ये अपडेट थी। कोई भी डाउट है दोस्तों मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। कोई इश्यू आ रहा है तो मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर मैसेज कीजिए, वहाँ आपको इंस्टेंट रिप्लाई देखने को मिलेगा। I hope दोस्तों आपको ये जो मैंने आपके लिए मॉक टेस्ट सीरीज़ तैयार की है ये आपको पसंद आएगी। तो वीडियो पसंद आए दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए दोस्तों। जो मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ आप बस इसको अप्रिशिएशन ज़रूर मिलना चाहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।